हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम मल्टीपल कंपनियों को कवर करने वाले हैं, उनसे रिलेटेड क्या-क्या अपडेट आ रहा है ये देखने वाले हैं। तो सबसे पहले बाजार को देख लेते हैं। तो बाजार दोस्तों लास्ट ट्रेडिंग सेशन में एक बड़ी सी गिरावट के साथ यहाँ पर क्लोज हुआ अठारह हज़ार दो सौ सत्तर रुपये पर। अब दोस्तों बाजार का रिएक्शन कल से कैसा रहेगा ये देखने वाली बात रहेगी, क्योंकि अब जो नेगेटिव पॉइंट है बहुत ऊपर आ चुके हैं और वो पूरे ग्लोबली बाज़ार को काफ़ी ज़्यादा डरा रहे हैं और इसके कारण बड़े-बड़े इन्वेस्टर का भी पोर्टफोलियो काफ़ी ज़्यादा नीचे आ चुका है। अब देखते हैं आगे क्या अपडेट आता है बाज़ार के रिलेटेड। जो भी अपडेट आएगा हम ज़रूर आप लोगों को कवर करेंगे। तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलते हैं सबसे फर्स्ट कंपनी को देखते हैं। तो दोस्तों हमारा जो फर्स्ट कंपनी है उसका नाम है पॉलीकैब इंडिया लिमिटेड। पॉलीकैब इंडिया की अगर मैं बात करता हूँ, लास्ट ट्रेडिंग सेशन में बड़ी सी पिटाई हुई, ठीक है। इस बड़ी सी पिटाई के पीछे एक बड़ा कारण है, वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। और जो क्लोजिंग प्राइस है वो सत्ताईस सौ बावन रुपये है। इसका प्रीवियस क्लोज था उनतीस सौ इक्यासी रुपये पैंतालीस पैसे। ये ओपन होता है उनतीस सौ पचास रुपये, हाई लगाता है उनतीस सौ पैंसठ रुपये और लो लगाता है सत्ताईस सौ इकतालीस रुपये के आसपास। इकतालीस हज़ार करोड़ से ज़्यादा की कंपनी देखने को मिलती है। पीई अर्निंग रेशो भी काफ़ी बढ़िया है, डिविडेंड यील्ड भी काफ़ी बढ़िया है। साथ में बावन बिग का हाई, बावन बिग का लो देख सकते हैं। अब देखिए एक कारण तो दोस्तों ये देखने को मिल रहा है कि ये काफ़ी बड़ी हमें जो तेज़ी है वो बहुत कम समय में इसने दिखा दी थी, जिसके कारण ये गिरावट देखने को मिली। सेकेंड बड़ा रीज़न हमें ये देखने को मिल रहा है, पहले बताया जा रहा था दोस्तों, हर कोई बोल रहा था कि बत्तीस सौ रुपये के लेवल पे शॉर्ट टर्म में आ जाएगा, मतलब बहुत कम समय में इस प्राइस पे यह आते हुए हमें देखने को मिलेगा, ऐसा बताया जा रहा था। तो हर कोई इसमें इन्वेस्टमेंट कर रहा था क्योंकि तेज़ी भी काफ़ी शानदार तरीके से आ रही थी। क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं लास्ट एक महीने में भी stock में एक अच्छी खासी तेज़ी है और छः महीने में आप देख सकते हैं बत्तीस परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी है। तो हर कोई सोच रहा था कि दोस्तों बत्तीस सौ रुपये के लेवल पे stock काफ़ी जल्दी आ जाएगा, तो फटाफट से इंटर कर लेते और फटाफट से PROFIT भी बुक कर लेंगे। लेकिन दोस्तों अब क्या बताया जा रहा है, अब ऐसा बताया जा रहा है कि ये जो बत्तीस सौ का लेवल है, ठीक है, यह आने वाले एक साल में रहेगा, आने वाले बारह महीने में आएगा। मतलब अब यहाँ से शायद हो सकता है कि जो पॉलीकैब इंडिया है उसका जो कंसोलिडेटेड मूवमेंट है वो हमें देखने को मिले। देखिए उन्होंने उनकी रिसर्च रिपोर्ट के हिसाब से ये बताया है। पहले क्या बोल रहे थे, शॉर्ट टर्म में ये टारगेट आ जाएगा, लेकिन दोस्तों ये काफ़ी जल्दी आ गया, फिर प्रॉफिट बुकिंग होने लगी। अब इनका बोलना ये है कि ये टारगेट जो है एक साल में आएगा, तो वो एक साल में आएगा या शॉर्ट टर्म में आएगा ये तो दोस्तों हमें आगे ही पता चलेगा। खाली दोस्तों हम क्या करते हैं, ऐसे टारगेट को फॉलो करते हैं, ठीक है, फोकस में रखते हैं, लेकिन जो हमारा मन कहता है, जो हमारा रिसर्च रिपोर्ट कहते हैं, ठीक है, वही हम फॉलो करते हैं। देखिए अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो आप इस प्राइस पे भी खरीद सकते हैं, और गिरावट होगी जब भी खरीद सकते हैं, और तेज़ी आएगी जब भी खरीद सकते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान में रख के चलिएगा।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो न्यूज़ है काफ़ी बड़ा हमें देखने को मिल रहा है, क्योंकि पॉलीकैब दोस्तों क्या करती है, काफ़ी शानदार मैन्युफैक्चर करती है दोस्तों, जो वायर और केबल है उसमें, ठीक है। और उसमें दोस्तों ये क्या कर, क्या करते देखने को मिलती है, हमें लीडर भी देखने को मिलती है। उसके साथ ही दोस्तों कंपनी अब आगे बढ़ रही है एफ एम ई जी, जो एफ एम सी जी है वो अलग है, लेकिन ये एफ एम ई जी जो है ना वो अलग है, जिसका जो फुल फॉर्म है ना वो है फास्ट मूविंग इलेक्ट्रॉनिक गुड्स, ठीक है। वहाँ पर एक बड़ा सा ब्रांड बनना चाहती है, ठीक है। यहाँ पर तो दोस्तों पहले से क्या मार्केट का लीडर बन के बैठा हुआ है, ठीक है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर, यहाँ पर एक बढ़िया से क्या बनना चाहता है, एक ब्रांड बनना चाहता है। जैसे कि आप देखिए इलेक्ट्रिक फैन जो हर वक्त हमें ज़रूरत पड़ती है, उसके साथ ही एलईडी लाइट या एलईडी बल्ब की मैं बात कर लेता हूँ, ठीक है, स्विच की मैं बात कर लेता हूँ, सोलर प्रोडक्ट की मैं बात कर लेता हूँ। ये दोस्तों आप क्या हो रहे हैं, इनकी जो टेक्नोलॉजी है वो भी बदल रही है, ठीक है। अब ये दोस्तों वॉइस सेगमेंट में भी आ रहा है, आप वॉइस से ऑन ऑफ कर सकते हैं, रिमोट से ऑन ऑफ कर सकते हैं, ठीक है। तो जब नई नई टेक्नोलॉजी आएगी ना तो इस फास्ट मूविंग इलेक्ट्रॉनिक गुड्स को क्या करने वाला है दोस्तों, पॉलीकैब एक बड़ा ब्रांड बनाना चाहता है, एक खुद का ब्रांड बनाना चाहता है। वायर और केबल में तो है ही, लेकिन अब इन प्रोडक्ट में भी वो आगे जाना चाहता है। तो एक प्रकार से अगर देखा जाए ना तो ये काफ़ी बढ़िया अपडेट हमें देखने को मिल रहा है। दोस्तों अब हमारी जो सेकंड कंपनी है उसका नाम है रिलायंस इंडस्ट्री, जो कि देश की नंबर वन कंपनी है, मार्केट की नंबर वन कंपनी है मार्केट कैप के हिसाब से। आधे परसेंट की गिरावट के साथ पच्चीस सौ सड़सठ रुपये पर एक क्लोज हुआ था। इसका प्रीवियस क्लोज अगर मैं आपको दिखाऊं तो पच्चीस सौ अठहत्तर का था, ओपन होता है पच्चीस सौ इकहत्तर रुपये, हाई लगाता है छब्बीस सौ अठारह रुपये अस्सी पैसे और लो लगाता है पच्चीस सौ अट्ठावन रुपये के आसपास। सोलह लाख पिचासी हज़ार करोड़ का मार्केट है, अभी ये सत्रह लाख बीस हज़ार करोड़ के ऊपर का था, लेकिन दोस्तों पाँच दिन में जो गिरावट आई है इसके कारण ये मार्केट कैप जो है तो काफ़ी ज़्यादा प्रेशर में हमें आते देखने को मिला है। उसके साथ ही दोस्तों अगर मैं पी ई अर्निंग रेशियो की बात करता हूँ काफ़ी बढ़िया है, डिविडेंड यील्ड भी काफ़ी बढ़िया है। उसके साथ ही इसने जो पैसा बना के दिया अपने शेयर होल्डर को वो काफ़ी बड़ा बढ़िया बना के दिया है, ठीक है। उसके साथ ही अभी यहाँ पर अगर हम देखें तो दोस्तों जो मुकेश अंबानी जी की डॉटर है जिनका नाम है दोस्तों ईशा अंबानी जी, उन्होंने दोस्तों एफएमसीजी बिजनेस में क्या कर लिया, इंटर कर दिया है। जब दोस्तों सितंबर मंथ में, अगस्त मंथ में जो एजीएम हुआ था रिलायंस इंडस्ट्री का, वहाँ पर बोला गया था कि हम बहुत जल्दी दोस्तों क्या करने वाले हैं, हमारा एफएमसीजी जो प्रोडक्ट है, हमारा जो ब्रांड है वो लॉन्च करने वाले हैं। और दोस्तों दो दिन पहले मतलब सैटरडे के दिन इन्होंने इंडिपेंडेंट नाम से दोस्तों एक गुजरात में जो ब्रांड है वो अपना लॉन्च कर दिया है, जो घरेलू प्रोडक्ट है, ठीक है, वो इन्होंने वहाँ पर लॉन्च कर दिए। पहले ये गुजरात को कैप्चर करेंगे, फिर वहाँ से पूरे देश को कैप्चर करेंगे और इसको जो डायरेक्ट है ईशा अंबानी जी कर रही है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों रिलायंस क्या कर रहा है, अब एफएमसीजी में भी इंटर हो चुका है और वहाँ पर भी एक बड़ा बिजनेस फैलाना चाहता है। तो जो दूसरी एफएमसीजी कंपनी है उनको कड़ी टक्कर मिलने वाली है। देखिए, जिन कंपनियों के पास बड़ा पैसा रहता है ना, वो कहीं पर भी घुस सकते हैं और मार्केट को बड़ा कैप्चर कर सकते हैं। आप अदानी ग्रुप की बात कर लो, बहुत पैसा है। टाटा ग्रुप की बात कर लो, बहुत पैसा है दोस्तों, ठीक है। रिलायंस की मैं बात कर लेता हूँ, बहुत पैसा है। अब देखिए, अगर टाटा ग्रुप को टाटा पावर को आगे बढ़ाना होगा, ठीक है, तो क्या करेगा, एनर्जी का जो प्रोडक्शन है वो तो बढ़ाएगा, एक्सपोर्ट भी बढ़ाएगा, लेकिन कोई दूसरी कंपनी को दोस्तों अगर उस सेगमेंट में कूदना है और उसको एक्सपोर्ट अगर करना है तो उसके लिए बहुत पैसा चाहिए। लेकिन टाटा ग्रुप के तो पास बहुत पैसा है, तो वो आराम से दोस्तों टाटा पावर को क्या कर सकते हैं, ऊपर ले जा सकते हैं। तो यही रिलायंस के साथ भी है, यही दोस्तों मान के चलिए कि अदानी ग्रुप के साथ भी है। अब अदानी ग्रुप क्या कर रहा है दोस्तों, सभी सेगमेंट में एक साथ आगे बढ़ रहा है। रिलायंस भी सभी सेगमेंट को एक साथ आगे लेके जा रहा है। 2016 में दोस्तों टेलीकॉम इंडस्ट्री में फर्स्ट टाइम इसने इंटर किया था और आज देखिए इसकी क्या कंडीशन है। यहाँ पर पैसा बोलता है दोस्तों। 2016 में जो इन्होंने फ्री में इंटरनेट बांटा उसका फ़ायदा आज इनको मिल रहा है। सबसे ज़्यादा दोस्तों इसने ही दोस्तों कस्टमर एक्वायर करके रखे। वोडाफोन आइडिया को तो पूरे ख़त्म हो चुका है, अब भारती एयरटेल बचा हुआ है इसका सबसे बड़ा कॉम्पिटिटर, और वो भी दोस्तों कहीं ना कहीं इसके सामने थोड़ा सा लड़खड़ा जाता है। अब देखने वाली बात यह होगी कि एफएमसीजी ब्रांड को ये किस प्रकार से चलाता है, लेकिन कहीं ना कहीं देखा जाए ना तो एक और बिजनेस में इंटर किया है तो ये दोस्तों और भी काफ़ी तेज़ी से मार्केट में ग्रो करने वाला है। तो ज़रूर दोस्तों आप इस कंपनी को अपनी फोकस में रख के चलेगा। अब थर्ड कंपनी को देखते हैं। तो दोस्तों आ चुके हैं हम थर्ड कंपनी को जानने के लिए लाइव मिंट की साइट के ऊपर, और ये जो अपडेट है हमें 16 दिसंबर का देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मल्टीबैगर स्टॉक तीन साल में 1900 परसेंट का रिटर्न दिया है। यहाँ पर रिकॉर्ड डेट हमें देखने को मिल रही है, ठीक है, one is to three share के हिसाब से, मतलब हर तीन इक्विटी शेयर के बदले दोस्तों एक इक्विटी शेयर यहाँ पर कंपनी बोनस देने चाह रही है। तो यहाँ पर जो रिकॉर्ड डेट है, ठीक है, वो हम देख लेते हैं क्या हमें देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो रिकॉर्ड डेट है, ठीक है, यहाँ पर लिखा गया है ट्यूसडे 20 दिसंबर। तो 19 दिसंबर को एक्स डेट है। अगर आपको शेयर को खरीदना है तो 18 तारीख मतलब मंडे के दिन ही खाली आप लोगों के पास, सॉरी मंडे के दिन भी नहीं, शायद दोस्तों जो दिन है वो निकल चुका है। इन्होंने बहुत बाद में ऐसा लग रहा है रिकॉर्ड डेट सामने रखी है, क्योंकि रिकॉर्ड डेट आप देख सकते हैं, अब कल तो 19 तारीख मंडे हो गया है और कल आप, आप खरीद नहीं सकोगे। तो यहाँ पर दोस्तों अगर एक प्रकार से देखें तो इन्होंने जो अपडेट दिया है वो एकदम प्रॉब्लम क्रिएट करने वाला ही दिया है। खैर देखते हैं आगे जो भी अपडेट हमें देखने को मिलता है। दोस्तों इस कंपनी ने पहले ही मतलब रिकॉर्ड डेट यहाँ पर शो कर दी थी, ठीक है, तो हमने एक दो बार पहले भी यहाँ पर आप लोगों को अपडेट किया था। कंपनी का नाम है सार्थक इंडस्ट्री लिमिटेड। एक सौ छप्पन रुपये के आसपास शेयर का प्राइस देखने को मिलता है। 113 करोड़ के आसपास यहाँ पर दोस्तों इसका मार्केट कैप देखने को मिलता है। और आप देख सकते हैं कि कंपनी का जो परफॉर्मेंस है कैसा हमें देखने को मिलता है, काफ़ी कंपनी ऊपर नीचे यहाँ पर करते देखने को मिल रही है। खैर आगे इस कंपनी से रिलेटेड जो भी अपडेट आएगा हम जरूर आप लोगों को अपडेट करेंगे। तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो थैंक यू दोस्तों।